Hello everyone, welcome to G Centric. और अब हम लोग इलेक्ट्रिकल मशीन में इलेक्ट्रिकल मशीन में जो सबसे टफ मशीन स्टूडेंट को लगता है कि सबसे टफ पड़ती है Synchronous Machine, उसका रिवीजन सीरीज बहुत ही अच्छे तरीके से, बहुत ही शानदार तरीके से कवर करने वाले हैं। जो लोग पेड यूजर होंगे G-Centrick एप्लीकेशन के, तो वो लोग बहुत इंजॉय करने वाले हैं, क्योंकि मैं इसमें बारीकी से बताते जाऊंगा कि इतनी बड़ी, इस देखिए थ्योरेटिकल पार्ट बहुत पढ़ा है इस मशीन में हम लोगों ने। जैसे डीसी मशीन में भी बहुत सारा थ्योरी पढ़ा था, बट काम की कुछ चीजें थी, तो यहां पर भी थ्योरेटिकल पोर्शन बहुत ज्यादा पढ़ा है। अब मैं इसको कॉम्पैक्ट करूंगा और मैं पर्सनली फील करता हूं कि जब चारों मशीन में जब, जब मैं खुद भी स्टूडेंट था तो transformer, DC machine, induction machine और Synchronous Machine, तो सबसे ज़्यादा समराइज करने की जो जरूरत पड़ती है वो Synchronous Machine को ही पड़ती है। क्योंकि Synchronous Machine का जब क्वेश्चन आता है ना, तो हम दिमाग में ये क्लिक नहीं कर पाते कि स्टार्ट कैसे करना है, इस क्वेश्चन को कहाँ से स्टार्ट करना है, कौन सा वाला फॉर्मूला लगाना है, कौन सा नहीं लगाना है, ये बहुत ज़्यादा इसमें कंफ्यूजन होता है। तो प्लीज़ बिलीव मी स्टूडेंट्स, मैं अभी इस रिवीजन सीरीज के थ्रू जो लोग पेड यूजर होंगे उनको ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा। जो लोग रेगुलर पेड यूजर नहीं है तो प्लीज़ मंथली सब्सक्रिप्शन लेके जो जो लेक्चर बताऊँ वो कम से कम पढ़ लीजिए, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट मशीन है और मैंने 59 लेक्चर में इसको पूरा का पूरा मशीन को कवर किया है। अब मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से आपको इस मशीन का रिवीजन करना है, शॉर्ट नोट बनाना है। जैसा जैसा मैं बताते जाऊं वैसा वैसा आप शॉर्ट नोट बना लीजिए अपनी कॉपी में। और सिर्फ शॉर्ट नोट, जितना इलेक्ट्रिकल मशीन और चाहे पावर सिस्टम दोनों का जो रिवीजन करवा रहा हूं, तो जो फॉर्मूले मैं यहाँ पे बोर्ड पे लिख रहा हूं उन्हीं को आप as a short note prepare कर लीजिए और कुछ भी नहीं करना है। लास्ट टाइम एग्जाम से चार पांच दिन पहले सिर्फ ये शॉर्ट नोट पलटाइएगा और आपका काम पूरा का पूरा बन जाएगा। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो 59 लेक्चर्स में मैंने क्या करा है, बेसिक्स में, अल्टरनेटर में और मोटर में। जब भी आप G-Centric की एप्लीकेशन जो प्ले स्टोर से डाउनलोड करोगे तो उसके अंदर जैसे ही मशीन में जाओगे तो एक बेसिक का फोल्डर मिलेगा, Synchronous Machine में अल्टरनेटर मिलेगा और मोटर मिलेगा। ठीक है, और यहां पर जो बेसिक्स में है, बेसिक्स से अगेन क्वेश्चन तो नहीं पूछेंगे डायरेक्टली बेसिक से, बट मैंने यहां पे बेसिक वर्किंग बताया है, स्पेस और टाइम डिस्प्लेसमेंट कैसे देखते हैं वो सब कुछ बताया मैंने, how to make better sinusoid, sinusoid कैसे बनता है, कैसे बेटर बनाया जा सकता है उसको बताया बताया मैंने, और रिएक्टिव पावर के बारे में भी थोड़ी इंफॉर्मेशन यहाँ पे दी है। तो इसमें ये जो रिएक्टिव पावर के ऊपर जो इंफॉर्मेशन दी है ये वाला लेक्चर आप जरूर देखिएगा, क्योंकि ये आपको कुछ टॉपिक समझने के लिए हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, बाकी as such numerical point of view से बात करें तो यहां से कुछ भी क्वेश्चन नहीं आएगा, ये सिर्फ सिर्फ और सिर्फ बाकी की चीजें समझने के लिए बेसिक्स में हम लोग पढ़ते हैं। अब मैं स्टार्ट करूंगा अल्टरनेटर को, जो कि अल्टरनेटर मैंने सेवन लेक्चर से लगा के 48 लेक्चर के बीच में पूरा का पूरा अल्टरनेटर, या फिर इसको क्या बोल सकते हैं हम लोग, थ्री फेज Synchronous जनरेटर। ठीक है, तो इसको पूरा का पूरा डिस्कस किया है। अब इस अल्टरनेटर को लूंगा और इसमें segment by segment, lecture by lecture आपको बताते जाऊंगा कि कितने कितने लेक्चर में मैंने क्या क्या कवर किया है और फिर कौन कौन से आपको फॉर्मूले याद रखने एग्जाम के लिए। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम लोग अल्टरनेटर से।
सो चलिए गाइस अल्टरनेटर स्टार्ट करते हैं हम लोग, और उसमें जो पहला सेगमेंट है Design Problem. देखिए Design Problem में हम लोगों ने स्टेटर रोटर के ऊपर कंस्ट्रक्शन डिटेल देखी है, जो कि लेक्चर नंबर 7 से लगा के 19 के बीच में कवर है, और यहाँ से भी क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं GATE एग्जामिनेशन में, ठीक है। अब Design Problem को मैं थोड़ा सा एक अल्टरनेटर को मैं समराइज करूँ तो ये बोल सकता हूँ कि ये हमारा स्टेटर हो गया, ये हमारा स्टेटर हो गया, ये समझ लीजिए, ठीक है। और एक रोटर, रोटर अभी मैं सिलेंड्रिकल का नहीं मान के इस तरीके से आपका सेलियंट टाइप के रोटर मान लेता हूं। दो टाइप के रोटर होते हैं हमारे, सिलेंड्रिकल रोटर और सेलियंट टाइप का रोटर। अब देखिए यहां पर, यहां पर जो रोटर के ऊपर जो वाइंडिंग होती है इसको बोलते हैं हम लोग फील्ड वाइंडिंग। क्या बोलते हैं इसको हम लोग? फील्ड वाइंडिंग बोलते हैं, जिसको हम लोग डीसी सप्लाई देते हैं। और इसके ऊपर जो वाइंडिंग्स करेंगे, स्टेटर के ऊपर जो वाइंडिंग होगी उसको हम क्या बोलते हैं? आर्मेचर वाइंडिंग। क्या बोलते हैं इसको? आर्मेचर वाइंडिंग। तो स्टेटर को आर्मेचर बोलेंगे और रोटर को रोटर बोलेंगे, ठीक है। तो स्टेटर के ऊपर जो आर्मेचर है उस, उस आर्मेचर के ऊपर जो वाइंडिंग है उसको क्या बोलेंगे हम लोग? आर्मेचर वाइंडिंग। अब देखिए बहुत सारे बच्चे ये समझते हैं जो घूमता हुआ पार्ट है वो आर्मेचर है, ऐसा नहीं, क्योंकि वो डीसी में होता था, ठीक है। आप आर्मेचर का मतलब ये समझ लीजिए कि जहां से हम आउटपुट ले रहे हैं उसको हम लोग आर्मेचर बोल सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप समझ सकते हैं, बट आप बेस-, बेसिकली ज्यादा अच्छे से समझेंगे यहाँ पे। ये जो स्टेटर पार्ट है ये हमारा, इसके ऊपर हमारी थ्री फेज वाइंडिंग होगी, three phase winding, three phase winding, और यहां से तीन R Y B, R Y B निकलेंगे, ठीक है, आर वाई बी निकलेंगे। और यहां पर, यहां पर लोड कनेक्ट होगा इस तरीके से, लोड, ये लोड कनेक्ट हो जाएगा, लोड, ठीक है, लोड कनेक्ट होगा। और यहां पर इंड्यूस ईएमएफ डेवलप हो जाएगा, इंड्यूस ईएमएफ पर फेज लाइन टू लाइन भी हो सकता है, line to line induce EMF और फेज इंड्यूस ईएमएफ, ठीक है। स्टार में कनेक्टेड हुई तो स्टार में कनेक्टेड हुई तो E L equal to root three E P H, इस तरीके से हो जाएगा। तो पर फेज इंड्यूस ईएमएफ डेवलप होगा। अभी जो पर फेज इंड्यूस ईएमएफ जो डेवलप होगा, अच्छा इधर के साइड में क्या लगा रहेगा, इधर अपना क्या है टरबाइन, टरबाइन सेट से कनेक्टेड रहेगा, पूरा का पूरा टरबाइन सेट से कनेक्टेड रहेगा, ठीक है। तो इस तरीके का पूरा वर्किंग मैंने बताया है, अब वो पूरा वर्किंग आपको जानने की जरूरत नहीं क्योंकि आपको पता होगा। आपको सिंपली ये देखना है कि जो इंड्यूस ईएमएफ है पर फेज इंड्यूस ईएमएफ अगर निकाल रहे हैं तो उसका एक्सप्रेशन क्या होगा, उसका एक्सप्रेशन होगा root two pi F phi और number of turns per phase, number of turns per phase T से दिया है हम लोगों ने सिंबलाइजेशन, और साथ में के डब्ल्यू, के डब्ल्यू मतलब के पी, के डब्ल्यू को हम लोग क्या बोल सकते हैं, के डब्ल्यू वाइंडिंग फैक्टर, क्या बोल सकते हैं इसको, वाइंडिंग फैक्टर। तो के डब्ल्यू असल में, के डब्ल्यू असल में क्या होता है, it is the multiplication of K P and K D, K P and K D. अब देखिएगा ये जो वाइंडिंग है ये डिस्ट्रीब्यूटेड नेचर की वाइंडिंग है, कॉन्सेंट्रेटेड वाइंडिंग नहीं, ये क्या है, डिस्ट्रीब्यूटेड वाइंडिंग है। तो यहाँ पे वाइंडिंग फैक्टर भी बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर है। अब देखिए जो एक्सप्रेशन है ये आपके ट्रांसफार्मर जैसी होती है, ये एक्सप्रेशन ट्रांसफार्मर जैसी, अगर इसको हटा दे तो, तो ट्रांसफार्मर में जो वाइंडिंग थी वो कॉन्सेंट्रेटेड टाइप थी, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूटेड टाइप थी, तो डिस्ट्रीब्यूटेड की वजह से ये वाइंडिंग फैक्टर आ जाता है, ठीक है। बाकी चीजें साथ आप फेमिलियर होंगे। वाइंडिंग फैक्टर में क्या होता है, केपी और केडी, इसको केडी को बोलते हैं हम लोग, केडी को बोलते हैं डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर, ब्रेथ फैक्टर भी बोलते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर भी बोलते हैं, ठीक है। और साथ में ये जो केपी है हमारा, केपी होता है पिच फैक्टर, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, pitch factor, pitch factor, pitch factor, ठीक है। क्योंकि ये जो वाइंडिंग है आर्मेचर वाइंडिंग, ये डिस्ट्रीब्यूटेड के साथ साथ शॉर्ट पिच्ड वाइंडिंग भी होती है, ठीक है, शॉर्ट पिचिंग भी होता है, इस वजह से पिच फैक्टर भी आएगा, ठीक है। कई बार आपको पिच फैक्टर अगर गिवन नहीं हो और केडी केपी की वैल्यू अगर गिवन नहीं तो उसको वन ले सकते हैं कई केस में, कई सारे केसेस में अगर लेना चाहे तो वन ले सकते हैं अगर कुछ अदर इंफॉर्मेशन नहीं है तो। कुछ केसेस में केडी निकालना होगा, केपी की अगर वैल्यू मेंशन नहीं हो तो केपी को हम लोग क्या है वन कंसिडर कर सकते हैं, वन मतलब कि फुल पिच्ड बोल सकते हैं। इतना समझ में आया। अब हमें यहां ये मैं रफ कर देता हूं, अब मैं बा-, अब, चलो डायरेक्टली पहले बाद में रफ कर देंगे। डायरेक्टली इन दोनों के फॉर्मूले आपको ध्यान होने चाहिए। इन दोनों के फॉर्मूले सबसे पहले बात करेंगे हम लोग केडी की। सबसे पहले केडी की बात करेंगे तो केडी का जो फॉर्मूला वो हो है sine n alpha by two n sine alpha by two, n sine alpha by two, ठीक है। तो एक तो ये वाला फॉर्मूला है और एक फॉर्मूला कौन सा है, एक फॉर्मूला और बता देता हूं, अप्रोक्सीमेशन फॉर्मूला है sine n alpha by two divided by n alpha by two, ये अप्रोक्सीमेट फॉर्मूला है। तो आपको अगर, आपको अगर देखिए, आपको यहां पे ये फॉर्मूला और ये फॉर्मूला, बहुत सारे बच्चों ने मुझसे डाउट पूछे हैं कि सर इन दोनों फॉर्मूले में कब कौन सा लगाना है ये बता दीजिए हमें, ठीक है। तो वो बताने से पहले मैं आपको बताऊंगा कि ये जो अंदर के पैरामीटर इनको बोलते क्या है और निकालना क्या है। तो जो अल्फा है, अल्फा है वो हमारा स्लॉट एंगल है, क्या है, स्लॉट एंगल, लिख लीजिएगा बहुत ध्यान से, ठीक है। 180 degree divided by slots per pole, slots per pole, ठीक है, slots per pole. Slots per pole क्या होता है, पोल पिच होता है। तो 180 degree divided by pole pitch, तो ये हो जाएगा हमारा अल्फा निकल आएगा, क्योंकि इसमें जो स्लॉट्स होंगे ना उनके एंगल है, उनके स्लॉट एंगल है। नेक्स्ट हमारा जो एन है, एन क्या है हमारा, एन है एसपीपी, स्लॉट्स पर पोल पर फेस, स्लॉट्स जितने भी स्लॉट्स है पर पोल पर फेस, पर पोल पर फेस, ठीक है, पर पोल पर फेस, पर पोल पर फेस, ठीक है, स्लॉट्स पर पोल पर फेस। तो ये आपको एन निकालना है। अच्छा, एन अल्फा क्या है, एन अल्फा है फेज स्प्रेड, क्या है, फेज स्प्रेड, फेज स्प्रेड, ठीक है, फेज स्प्रेड, इसको बोलते हैं फेज स्प्रेड। अब देखिएगा, आपको जब फेज सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन में न्यूमेरिकल में सिर्फ और सिर्फ आपको बोल दिया कि फेज स्प्रेड, सिर्फ और सिर्फ फेज स्प्रेड की वैल्यू दे दी, फेज स्प्रेड की वैल्यू दे दी कि एन अल्फा थोड़ी देर के लिए है 60 डिग्री, ठीक, ठीक है, बाकी और कोई भी अदर इंफॉर्मेशन नहीं गिवन है, तो हम लोग ये अप्रोक्सीमेशन वाला फॉर्मूला लगा लेंगे।
अब 60 डिग्री को डायरेक्टली 60 डिग्री बाई 2 मत कर दीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे आपको रेडियन में, इसको रेडियन में करिएगा कन्वर्ट, रेडियन और डिग्री में कन्वर्ट करते आता होगा तो इसको रेडियन में कन्वर्ट करके आपको लिखना पड़ेगा। इतना समझ में आ गया? तो जब भी क्वेश्चन में मैंने करवाया क्वेश्चन, जब भी न्यूमेरिकल में आपको सिर्फ और सिर्फ फेज स्प्रेड दे, बाकी और कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं दे और इंड्यूस ईएमएफ वगैरह पूछे, तो आपको डायरेक्टली क्या कर देना है, ये वाला एन अल्फा बाई टू वाला फॉर्मूला लगा देना। स्लॉट्स वगैरह किसी की भी इंफॉर्मेशन नहीं दे तो डायरेक्टली अप्रोक्सीमेट फॉर्मूला लगा देना है। बट ऐसा बहुत ही रेयर केस में होगा GATE एग्जामिनेशन में। GATE एग्जामिनेशन में ये फॉर्मूला बहुत कम यूज होता है, ज्यादातर यही फॉर्मूला यूज होगा। तो जब भी आपको number of slots, phase, pole, इन सब की इंफॉर्मेशन गिवन हो तो डायरेक्टली आपको फेज स्प्रेड से नहीं करना है, आपको बाकायदा अल्फा, एन सबकी वैल्यू कैलकुलेट करके इस फॉर्मूले से लाना है। और इसकी जो वैल्यू आएगी, ज़्यादातर केसेस में जो वैल्यू आएगी वो तकरीबन तकरीबन 0.90 से लगा के 0.95 के बीच में या 96 के बीच में रहेगी। 96 मतलब कि यूनिटी के आसपास ही इसकी वैल्यू रहेगी। आई बात समझ में? तो ये रहा आपका केडी का डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर की इंफॉर्मेशन। अच्छा, इसके साथ में और इंफॉर्मेशन आपको एक दो इंफॉर्मेशन और दे देता हूं मैं कि अगर हार्मोनिक्स के साथ लिखना हो कि केडी, केडी आरथ हार्मोनिक्स या एनथ हार्मोनिक्स लिखना हो तो हम लोग क्या लिख सकते हैं इस एक्सप्रेशन को, sine, sine n alpha by two divided by n sine alpha by two, ठीक है। तो यहां पर ये जो आरथ हार्मोनिक्स का मल्टीप्लीकेशन कहाँ हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा, ठीक है। और अगर हम लोग बोलें कि केडी, केडी आरथ क्या हो जाए, जीरो हो जाए, इसका मतलब ये क्या हो जाएगा, उस पर्टिकुलर हार्मोनिक्स का जो कंपोनेंट है उसकी वजह से इंड्यूस ईएमएफ पूरा जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो इसका मतलब है कि इससे हमें कंडीशन मिलेगी, इससे कंडीशन ये मिलेगी कि n alpha equal to 360 degree divided by rth, divided by rth. इसका मतलब है, इसका मतलब है कि फेज स्प्रेड और हार्मोनिक्स के बीच का रिलेशन मिल गया। तो that is the condition for, that is the condition for eliminating rth harmonics, rth harmonics. मतलब कि अगर मुझे, अगर मुझे rth third harmonics, third harmonics eliminate करना हो, थर्ड हार्मोनिक्स मुझे नहीं चाहिए हमारे इंड्यूस ईएमएफ में, थर्ड हार्मोनिक्स मतलब कि EPH3 third harmonics नहीं चाहिए अगर मुझे, तो मुझे क्या कर देना है, थर्ड हार्मोनिक्स 3 रखिए, तो 3 रखेंगे तो कितना होगा 120 डिग्री, मतलब फेज स्प्रेड क्या कर दीजिए 120 डिग्री रख दीजिए, तो आपका थर्ड हार्मोनिक्स एलिमिनेट हो जाएगा। ऐसे ही फिफ्थ रख सकते हैं, ऐसे ही सिक्स रख सकते हैं, तो अलग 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 केसेस में ये कंडीशन है, तो ये भी इंपॉर्टेंट फैक्टर है, ठीक है। तो ये आपका नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन फैक्टर भी बता दिया, विथ हार्मोनिक्स भी मैंने डिस्कस कर दिया, तो ये सारे फॉर्मूले आपके काम के हैं। अच्छा, एक चीज और डिस्कस करी थी बट उसको मैं कंबाइंडली डिस्कस कर दूंगा पिच फैक्टर के बाद, ठीक है, जिसमें मैंने ऐसा बताया था कि केडी 60 डिग्री अपॉन केडी 120 डिग्री, इनका रेशियो कितना होता है 1.15, ठीक है। तो दो लड़ाई थी हमारी बेसिकली कि 60 डिग्री फेज स्प्रेड से हम डिजाइन करें या 120 डिग्री फेज स्प्रेड से करें, तो जीता कौन था? प्रैक्टिकली जो डिजाइन होता है वो 60 डिग्री फेज स्प्रेड से डिजाइन होता है, क्योंकि 15% हमें इंड्यूस वोल्टेज ज्यादा मिलता है और पावर 15% हमें ज्यादा मिलता है in case of 60 degree phase spread. तो सर आप बोलोगे कि अब थर्ड हार्मोनिक्स कैसे एलिमिनेट करेंगे? ठीक है, आपने 60 डिग्री फेज स्प्रेड करके पावर और इंड्यूस ईएमएफ तो बढ़ा लिया, बट आप थर्ड हार्मोनिक्स को कैसे एलिमिनेट करोगे? तो my dear, अगर मैं इसको स्टार कनेक्शन कर दूंगा तो थर्ड हार्मोनिक्स तो वैसे ही एलिमिनेट हो जाएगा, तो उसके लिए चिंता करने की जरूरत ही नहीं है। तो इसी वजह से जो आपका आर्मेचर का जो डिजाइन होता है, आर्मेचर का जो डिजाइन होता है वो प्रैक्टिकली 60 डिग्री फेज स्प्रेड से हम लोग डिजाइन करते हैं। बाकी कैसे डिजाइन करते हैं, पूरा पूरा डिजाइनिंग मैंने G-Centrick के फुल कोर्स में पढ़ाया है। पूरा डिजाइन, एक एक वाइंडिंग को लेके कैसे कौन सी वाइंडिंग किससे कनेक्ट होती है, पूरा फील आ जाएगा आपको। और बहुत ही ऐसा नहीं कि पीएचडी करा के पढ़ाया है, बहुत ही कॉम्पैक्ट मैनर में आपको पढ़ाया है मैंने, ठीक है। चलिए, तो ये देखिए, कोई भी जिस मशीन पढ़ाना हो ना तो जिसके लिए 400-500 लेक्चर में भी डील किया जा सकता है, बट मेरा ड्यूटी है, आप अगर मुझसे पढ़ रहे हैं तो मेरा एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि मैं आपको इफेक्टिव वे में पढ़ाऊं, ताकि वो आपके एग्जाम में नंबर गेन करने में, वो जो नॉलेज जो मैं यहां से दे रहा हूं वो नंबर कन्वर्ट, उस नॉलेज से नंबर आपका कन्वर्ट हो। अगर मैं जो नॉलेज दे रहा हूं उससे अगर नंबर नहीं आ रहा है तो फिर वो नॉलेज काम का नहीं है, खासकर इंडियन एजुकेशन सिस्टम में, क्योंकि यहां तो नंबर का वैल्यू है, जो नंबर लाया वही सिकंदर है। तो आपने जो पढ़ा है, आपने जो पढ़ा है, क्या वाकई उसको आप आउटपुट में या नंबर के फॉर्म में कन्वर्ट कर पा रहे हैं? ये प्लीज जब भी आप कहीं से भी पढ़े तो ये चेक करते रहिएगा। ऐसा नहीं हो जाए कि एक सब्जेक्ट को हमने बहुत लंबा पढ़ लिया, इतना पढ़ लिया, इतना पढ़ लिया कि दूसरे के लिए जगह नहीं बची और उससे कन्वर्जन भी नहीं हो रहा है, ठीक है। तो इसीलिए 59 लेक्चर में, मात्र 59 लेक्चर में अगर मैं नंबर ऑफ आवर्स की बात करूं तो 35 आवर्स के अंदर मैंने पूरा का पूरा Synchronous Machine डिस्कस किया, बहुत ही इफेक्टिव वे में सब कुछ पढ़ाया है। चलिए अब मैं बात करता हूं पिच फैक्टर की। सो चलिए देखते हैं हम लोग हम लोग पिच फैक्टर के बारे में, ठीक है। पिच फैक्टर क्या होगा, KP equal to KP equal to cos beta by two. अब बहुत सारे बच्चे इस बीटा के बारे में कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर ये बीटा क्या है, ठीक है। अब मैं बताता हूं बीटा क्या है, कॉस बीटा बाई टू। अब देखिए बीटा, मान लीजिए, वैसे मुझे बताना नहीं चाहिए, आप सबको पता होना चाहिए, ठीक है। ये स्लॉट्स है आपके, ये स्टेटर के स्लॉट्स है, ठीक है, और ये वन से लगा के सेवन्थ नंबर का। तो ये अगर यहाँ पर एक वाइंडिंग यहाँ पे है, दूसरी वाइंडिंग यहाँ पे है, तो इसको हम बोलते हैं फुल पिच्ड। इसको क्या बोल देते हैं, फुल पिच वाइंडिंग। मतलब कि पोल पिच के बराबर, पोल पिच के बराबर अगर आपका कॉइल स्पान है तो वो क्या हो गया आपका फुल पिच वाइंडिंग हो गया। बट हम लोग अल्टरनेटर में क्या यूज करते हैं, शॉर्ट पिचिंग। अब शॉर्ट पिचिंग कितने एंगल से हो सकता है? शॉर्ट पिचिंग चाहूं तो ये, ये वाला कनेक्शन यहां पे कर दूं मैं, तो ये इस तरीके से आके एक स्लॉट एंगल से शॉर्ट पिचिंग हो गया।
अगर मैं बोलूँ कि यहाँ पे नहीं करना है मुझे शॉर्ट पिचिंग, यहाँ पे करना है, यहाँ पे करना है, तो शॉर्ट पिचिंग कुछ इस तरीके से यहाँ पे हो जाएगा। तो यहाँ पर दो एंगल से हो गया, मतलब एक स्लॉट एंगल को किससे अल्फा करते, ये अल्फा हो गया, ये टू अल्फा हो गया, ठीक है। तो ये जो जितने एंगल से शॉर्ट पिचिंग हुई है उसको हम क्या बोलते हैं, बीटा बोलते हैं। तो जो पहले केस में अगर एक स्लॉट से हुआ तो बीटा इक्वल टू अल्फा हो गया, यहाँ पे बीटा इक्वल टू कितना हो गया, टू अल्फा हो गया। तो जो बीटा है वो क्या है, integer, integral multiple of, integral multiple of alpha, integral multiple of alpha, depending on the situation के कितने स्लॉट एंगल से किया है वो आप डायरेक्टली कैलकुलेट करके डायरेक्टली पुट कर सकते हैं, और आपको स्लॉट्स पता है और स्लॉट एंगल पता है तो उसके हिसाब से भी एंगल निकाल सकते हैं। तो समझ में आ गया, कई सारी जगह पे इस बीटा से डिनोट नहीं है, कई सारी किताबों में अलग एंगल से है। डायरेक्टली मैं अगर टू अल्फा थ्री अल्फा जितने से भी हो, तो मैंने जनरलाइज क्या बोल दिया है, बीटा, और बीटा कौन सा है, शॉर्ट पिचिंग एंगल है, ठीक है। समझ में आ गया कैसे निकालना है। अच्छा, अब हार्मोनिक्स के साथ अगर लिखे इसको तो केपी आरथ हार्मोनिक्स, तो ये हो जाएगा cos rth beta divided by two, ठीक है। तो इसमें अगर मुझे आरथ हार्मोनिक्स को एलिमिनेट करना और कंडीशन निकालना तो उसके लिए मुझे केपी आरथ को जीरो पुट करना पड़ेगा, और उससे, उससे जो आपका आएगा beta equal to 180 degree divided by rth, तो ये कंडीशन हो जाएगी, ठीक है। ये कंडीशन हो जाएगी फॉर एलिमिनेटिंग आरथ हार्मोनिक्स। तो ये हो गया आपका केपी के डिस्कशन। तो केपी और केडी इन दोनों फॉर्मूले से हम लोग निकालेंगे, देन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे। इसकी भी वैल्यू प्रैक्टिकली बहुत ज़्यादा 0.9 से लगा के 0.90 से लगा के 0.9796 तक रहती है, ठीक है। ये भी पॉइंट सिक्स पॉइंट नाइन सेवन मतलब तकरीबन तकरीबन यूनिटी के आसपास रहती है, ठीक है। तो इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन होके के डब्ल्यू और के डब्ल्यू को फिर हम लोग यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो, यहाँ पे बहुत सारे बच्चे गड़बड़ कहाँ करते हैं, टी में, नंबर ऑफ टर्न्स में करते हैं। और टर्न्स में देखिएगा, टर्न्स में और कंडक्टर में क्या रिलेशन होता है, Z by two, Z by two होता है, ठीक है। और ये आपके पर फेस टर्न है, एक फेस का टर्न है, तो total number of turns per phase, ये थ्री फेस का अगर है पर फेस तो आपको ओवरऑल टर्न्स गिवन होते हैं, total number of turns, total number of turns divided by three, तो पर फेज आ जाएगा। थ्री फेज है तो एक फेज का निकालना है आपको, तो जितने भी गिवन होंगे अगर टोटल नंबर ऑफ टर्न्स तो बाय थ्री कर देंगे तो एक फेज का आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, मैं टर्न, ये क्या बोल सकते हैं, number of turns per phase की जगह अगर मैं कंडक्टर के फॉर्म में लिखूं तो कितना हो जाएगा, E P H two point two two, मतलब इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन क्या रहता है 4.44, ठीक है। तो जेड बाई टू पुट कर देंगे तो टू पॉइंट टू फाइव एफ, ठीक है, और ये हो जाएगा आपका जेड इंटू के डब्ल्यू। तो ये इंड्यूस ई एम एफ का में आ गया आपका, ये आपका कंडक्टर के फॉर्म में आ गया। तो जैसा भी रहे अवेलेबिलिटी उसके हिसाब से आप नंबर ऑफ टर्न्स वाला फॉर्मूला भी लगा सकते हैं, नंबर ऑफ कंडक्टर का भी लगा सकते हैं। इतनी बात समझ में आ गई।
अब मैं कुछ अलग-अलग थोड़े से और भी जहां से अच्छे लेवल के क्वेश्चन पूछ सकते हैं उनके ऊपर बात करता हूं। अब देखिएगा यहाँ पे अगर मैं बात करूं, अगर मैं बात करूं सिंगल फेज की, ठीक है, टू फेज की और थ्री फेज की, तो इसमें फेज स्प्रेड अलग-अलग होंगे, ठीक है। सिंगल फेज में एन अल्फा जो होगा वो कितना होता है, 180 डिग्री, फेज स्प्रेड कितना रहेगा, 180 डिग्री रहेगा। टू फेज में, टू फेज में फेज स्प्रेड कितना रहेगा, 90 डिग्री रहेगा। और थ्री फेज में दो तरीके हैं, 60 डिग्री फेज स्प्रेड भी हो सकता है और 120 डिग्री फेज स्प्रेड भी पॉसिबल है, ठीक है। तो ये सिंगल फेज का, टू फेज का और थ्री फेज का। अब मैंने ये क्यों बताया, क्योंकि कई बार स्टैंडर्ड क्वेश्चन पूछा गया कि टू फेज में होगा तब आप कैसे केपी केडी निकालोगे, टू फेज का निकालोगे तो अलग हो जाएगा। अब टू फेज का निकालोगे तो number of turns per phase भी बाई टू हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको। अच्छा, कुछ स्टैंडर्ड फॉर्मूला अगर लिखूं तो केडी, केडी अगर मैं यहाँ पे लिखूं कि 180 डिग्री, 180 डिग्री डिवाइडेड बाय, या ऐसा लिख देते हैं, ये हम लोग लिख देते KD 60 degree, 60 degree divided by KD, single phase है तो 180 डिग्री। तो इसका मतलब क्या हो गया यहाँ पे, थ्री फेज, थ्री फेज और सिंगल फेज का रेशियो हो गया। तो ये होता है 1.5। डायरेक्टली अगर आपको याद रहे तो और अच्छी बात है, ठीक है। याद रखने की वैसे जरूरत नहीं है, बट याद रहे तो और अच्छी चीज़ है। अगर के डी 60 डिग्री लिखें और के डी आपका 90 डिग्री टू फेज के लिए लिखें तो ये थ्री फेज और ये टू फेज का रेशियो, तो ये कितना होता है 1.06, ठीक है। Let me check, 60 degree, 120 degree, 60 degree, सही फॉर्मूला है, तो 1.06 इसकी वैल्यू रहती है, ठीक है। तो आपको ये फॉर्मूले कई बार आपको काम आ जाते हैं, तो थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा, बहुत ज़्यादा रटने की जरूरत नहीं, बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंट क्वेश्चन नहीं पूछते हैं। अगर पूछ भी ले तो आप फिर डिवाइड करके देखिए, कैलकुलेट करना फिर डिवाइड करके देख लेना, ठीक है। तो इस तरीके से आप पूरे का पूरा थ्योरेटिकल पार्ट Design Problem के इतने लेक्चर में मैंने सारा सारा ये जितने भी फॉर्मूले नजर आ रहे हैं, इतने लेक्चर में मैंने सिर्फ और सिर्फ इन फॉर्मूले के डेरिवेशन करवाए। आपको डेरिवेशन नहीं करना है प्लीज। वंस अगेन आपको बता रहा हूं कि Synchronous Machine का कॉम्पैक्ट रिवीजन बहुत ज़्यादा जरूरी है। बाकी तीन मशीन का बहुत सारे स्टूडेंट कर लेते हैं बट Synchronous Machine में नहीं कर पाते। तो मैंने Design Problem में सारा का सारा वैरायटी बता दिया। अब ये वैरायटी को जब इंप्लीमेंटेशन नहीं करोगे तो मजा नहीं आएगा। तो क्वेश्चन बता देता हूं, 17, 18, 19, तीन क्वेश्चन बता देता हूं मैं, नॉट तीन क्वेश्चन, लेक्चर बता दिया, लेक्चर नंबर 17, 18 और 19, तीन लेक्चर में मैंने क्वेश्चन डिस्कशन करवाए हैं इसके ऊपर, और क्वेश्चन बहुत अच्छे लेवल के हैं क्वेश्चन डिस्कशन। तो तीन लेक्चर में सिर्फ Design Problem के क्वेश्चन होंगे, जितने आपके सामने फॉर्मूले लिखे हैं इन्हीं तीन लेक्चर्स में कवर होंगे। जल्दी जल्दी देख जाइए क्योंकि यहां से क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज्यादा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ बढ़ते हैं।
सो नेक्स्ट सेगमेंट देखते हैं गाइस, जिसमें हम लोगों ने Armature Reaction और Equivalent Circuit के बारे में डिस्कस किया है लेक्चर नंबर 20 से 25। अब देखिए मजेदार चीज ये है कि मैं Equivalent Circuit के बारे में तो पढ़ाऊंगा सिर्फ और सिर्फ जनरेटर का, बट Armature Reaction में यहाँ पर जनरेटर और मोटर दोनों का डिस्कस कर दूंगा। मोटर में आप एक्चुअल लेक्चर में जाके देखोगे, लेक्चर नंबर 20 से लगा के 25 अगर जनरेटर के देखोगे सिर्फ जनरेटर का ही Armature Reaction डिस्कस किया है। अभी मैं रिवीजन सीरीज पढ़ा रहा हूं तो इसीलिए मैं Armature Reaction जनरेटर का तो डिस्कस करूंगा ही करूंगा, साथ में मोटर का भी कर दूंगा। क्यों कर दूंगा? क्योंकि दोनों का कंपैरिजन आसान हो जाएगा और आपको ऐसा तो है नहीं कि पेपर में अब जनरेटर अलग आएगा मोटर अलग आएगा, कॉन्सेप्ट तो साथ में ही आएगा। तो मैं यहाँ पर दो टेबल में जनरेटर और मोटर दोनों का डिस्कशन कर दूंगा, ठीक है। बहुत मजा आने वाला है, दोनों चीज आप समझ जाएंगे। अब चलिए, अब मैं सबसे पहले Equivalent Circuit पे जाने से पहले Armature Reaction का डेफिनेशन वही है हमारा कि the effect of armature flux onto the main field flux distribution, that is called armature reaction. अब इसमें जो Armature Reaction है वो सिर्फ मैग्नीट्यूड पे डिपेंड नहीं करेगा, मैग्नीट्यूड के साथ साथ पावर फैक्टर पे भी डिपेंड करेगा, ठीक है, पावर फैक्टर पे भी डिपेंड करेगा। और इसमें जो इफेक्ट आएंगे, जो इफेक्ट आएंगे वो जो नंबर वो डिपेंड ऑन द लोडिंग। तो फर्स्ट जो इफेक्ट है आपका, अगर मैं रजिस्टिव, प्योरली रजिस्टिव लोड के साथ देखूं, रजिस्टिव लोड के साथ, ठीक है, प्योरली इंडक्टिव लोड के साथ देखूं, ठीक है, इसका मतलब है कि pure ZPF zero power factor lagging और मतलब कि प्योर इंडक्टर, प्योर इंडक्टर, और third zero power factor leading मतलब कि प्योर कैपेसिटर, प्योर कैपेसिटर। तो इन तीनों में पावर फैक्टर के हिसाब से आपके Armature Reaction के इफेक्ट भी बदलेंगे। यहां पर रजिस्टिव लोड होगा, प्योरली रजिस्टिव होगा, तो पूरा आर्मेचर फ्लक्स आपका कहां चले जाएगा, क्रॉस मैग्नेटाइजिंग नेचर का हो जाएगा। क्रॉस मैग्नेटाइजिंग, क्रॉस मैग्नेटाइजिंग का मतलब क्या है, distortion of flux, flux, distortion of flux. ZPF zero power factor lagging का मतलब है अगर प्योर इंडक्टिव लोड होगा तो आपका जो Armature Reaction का जो इफेक्ट है वो क्या हो जाएगा, प्योरली डीमैग्नेटाइजेशन, इंटायरली डीमैग्नेटाइजेशन, ठीक है। और कैपेसिटिव नेचर होगा तो मैग्नेटाइजिंग। डीमैग्नेटाइजेशन का मतलब आपको पता है रिडक्शन इन फ्लक्स, और मैग्नेटाइजेशन का मतलब क्या है, इंक्रीमेंट ऑफ फ्लक्स। मैग्नेटाइजेशन का मतलब है इंक्रीमेंट ऑफ फ्लक्स। तो तीन इफेक्ट होंगे, बट प्रैक्टिकली, प्रैक्टिकली आपका, प्रैक्टिकली कौन सा होता है आपका प्रैक्टिकल लोड अगर देखें तो प्रैक्टिकल लोड होगा 0.8 से 0.85 लैगिंग। ना ही प्योर रजिस्टिव होगा, ना ही प्योर इंडक्टिव होगा, ना ही प्योर कैपेसिटिव होगा। कहीं ना कहीं इसका मतलब ये कितना हो जाएगा, रजिस्टिव और इंडक्टिव नेचर, आरएल सर्किट। इसका मतलब क्या, आरएल सर्किट, और आरएल सर्किट है तो हम ये बोल सकते हैं पार्शियली क्रॉस मैग्नेटाइजेशन और partially demagnetisation, partially पार्शली, ये थ्योरेटिकल एमएसक्यू टाइप के क्वेश्चंस में पूछे जा सकते हैं आपसे, ठीक है। Partially cross magnetization and partially demagnetization, partially demagnetization and partially cross magnetization. अच्छा, हाइपोथेटिकली ये पूछ ले कि पॉइंट एट फाइव से पॉइंट एट फाइव लीडिंग हो, तब आप क्या करेंगे, पार्शियली क्रॉस मैग्नेटाइजेशन और पार्शियली मैग्नेटाइजेशन, ठीक है। मैग्नेट लिखा, मैग्नेटाइजेशन है ना, पूरा मैंने लिखा नहीं है, समझ जाइएगा। चलिए, तो इससे ये सब कुछ निकला, तो यहां से हमें पता चला कि armature reaction reactance, armature reaction reactance हमें एक फिक्टिशियस रिएक्टेंस यहां से मिला, ठीक है। तो अब हम लोग अगर इसका Equivalent Circuit बनाएंगे तो Equivalent Circuit में क्या हो जाएगा, Equivalent Circuit में पर फेज Equivalent Circuit बनाएंगे तो यहाँ पे resistance R A, armature resistance, ठीक है, और साथ में क्या हो जाएगा आपका leakage reactance, XL leakage reactance, और साथ में क्या हो जाएगा आपका X A R, armature reaction reactance, armature reaction reactance, ठीक है, Armature Reaction रिएक्टेंस, और ये हो गया आपका टर्मिनल वोल्टेज, ये हो गया टर्मिनल वोल्टेज। अब हम लोग क्या करेंगे कि इन दोनों को मिला के हम ये बोल सकते हैं एक्सेस सिंक्रोनस रिएक्टेंस, तो XS equal to XL plus X A R, ठीक है, leakage plus armature reaction reactance, तो ये क्या हो जाता है आपका सिंक्रोनस रिएक्टेंस हो जाता है। तो अल्टीमेटली हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे जो फॉर्मूला है ई पी एच और एंगल डेल रहेगा, एंगल डेल रहेगा पॉजिटिव, रेजिस्टेंस और एक रिएक्टेंस। इससे आसान Equivalent Circuit पूरे चारों मशीन में कहीं पर भी नहीं है, है ना। इसलिए बोलता हूं कि Synchronous Machine को थोड़ा सा अच्छे से समझ लीजिए, बहुत ही आसानी से सब कुछ समझ में आएगा। इससे इजी Equivalent Circuit किसी मशीन का नहीं बनता है, सिर्फ और सिर्फ रेजिस्टेंस और रिएक्टेंस। आगे चल के फिर रेजिस्टेंस भी नेग्लिजिबल हो जाता है, सिर्फ और सिर्फ एक रिएक्टेंस होता है, बहुत ईजी कर लोगे आप। और यहां से अगर मैं लिखूं आर्मेचर करंट, आर्मेचर करंट, तो ये हो जाएगा E P H angle del minus या इक्वल टू करें तो V T angle zero plus J I A, not J I A armature current, armature current into R A plus J X, R A plus J X, ठीक है। और इसी से हम लोगों ने फेजर डायग्राम भी बना लिया था। इसी से फेजर डायग्राम कैसे बना लिया था, टर्मिनल वोल्टेज वी टी, ठीक है, terminal voltage V T, I A current I A, ठीक है, I A R A, I A R A, J I A X S, J I A X S, ठीक है। और क्या मिल गया हमें, इंड्यूस ई एम एफ मिल गया, इंड्यूस ई एम एफ। और इन दोनों के बीच का जो एंगल है ये हमारा लोड एंगल है, इन दोनों के बीच का एंगल क्या है हमारा लोड एंगल है, और इन दोनों के बीच का एंगल जो है हमारा वो क्या हो जाएगा, phi angle, power factor angle, ठीक है। और इसी के बिहाफ पे हम लोगों ने बहुत सारे फॉर्मूले भी डिराइव करे, ठीक है। यहाँ से हम लोगों ने बहुत सारे फॉर्मूले भी इजाद किए थे, वो फॉर्मूले अभी आगे चल के मैं आपके वोल्टेज रेगुलेशन वगैरह वाले टॉपिक्स में पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोगों ने ये सारा चीज़ करते हुए यहाँ से हम लोगों ने पूरा पूरा फॉर्मूला भी बनाया था इंड्यूस ई एम एफ को कैसे लिखा जाए।
ठीक है, लिखना चाहो तो मैं लिख भी देता हूँ, चलो इंड्यूस ईएमएफ, इंड्यूस ईएमएफ, चलो बाद में लिखेंगे ये हम लोग, अभी सिर्फ और सिर्फ हमें हमारा Armature Reaction पे फोकस है। ठीक है, तो इस तरीके से यहाँ से एक इंड्यूस ईएमएफ के हम लोग अलग-अलग एक्सप्रेशन भी लिखते हैं। तो चाहे तो आप यहाँ से क्वेश्चन इसमें कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशन के साथ में कर सकते हो, चाहो तो फेजर डायग्राम के लिए कर सकते हो। ठीक है, चलिए मैं फेजर के लिए बता ही देता हूँ लीडिंग के लिए कौन सा यूज होता है, लेगिंग के लिए कौन सा यूज होता है। चलिए, तो मैंने सोचा था कि इसको रफ करके मैं पूरा प्रॉपर बताऊंगा, बट उसकी जरूरत नहीं है, आप सिंपली यहाँ से देख सकते हैं। ठीक है, यहाँ से मैंने बताया था सिर्फ और सिर्फ ईपीएच का ये फॉर्मूला ध्यान रखिए कि VPH, VPH cos phi plus I A R A plus I A R A का होल स्क्वायर प्लस यहाँ पे VPH sine phi, sine phi और plus minus plus minus I A XS का होल स्क्वायर। ठीक है, तो यहाँ पे आपको खासा ध्यान रखना है कि प्लस साइन किसके लिए, प्लस साइन ये जो है ये लेगिंग के लिए है और ये जो माइनस साइन है, माइनस साइन ये है लीडिंग पावर फैक्टर के लिए। प्लस माइनस है ना, लैगिंग पावर फैक्टर के लिए, लीडिंग पावर फैक्टर के लिए। VPH cos phi plus I R A का whole square, VPH sine phi plus minus I XS, resistance negligible होती है, हटा देना, ये ईपीएच निकल आएगा। ठीक है, और देखिए यहाँ से हम लोग, अ, जैसे मैंने अलग-अलग फेजर बनाए फुल कोर्स में, और वहां से मैंने इस तरीके से बोला कि साई इक्वल टू ये है हमारा इंटरनल पावर फैक्टर एंगल, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, इंटरनल पावर फैक्टर एंगल, जो कि ईपीएच और साई के बीच में, ईपीएच और आईए करंट के बीच में होता है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये साई प्लस डेल फाई हो जाएगा। तो टेन फाई अगर करें तो परपेंडिकुलर अपॉन बेस, तो परपेंडिकुलर क्या हो जाता है यहाँ पे, परपेंडिकुलर ये हो जाएगा, ये एंगल, और बेस ये हो जाएगा। ठीक है, तो परपेंडिकुलर में हम लोग क्या लिख सकते हैं कि जो वीटी है, VT sine phi, VPH sine phi, ठीक है, VPH sine phi plus I XS divided by VPH cos phi, VPH cos phi, ठीक है, VPH cos phi plus I R A, plus I R A. तो इस तरीके से फेजर। अब ये देखिए, ये सिर्फ और सिर्फ किसके लिए है, यहाँ पे ये लैगिंग पावर फैक्टर के लिए, ये एंगल किसके लिए आपका, not tan phi, tan psi, tan psi, तो ये आपका लैगिंग पावर फैक्टर के लिए। वैसे जब लीडिंग पावर फैक्टर का करेंगे तो यहाँ पर कहीं ना कहीं क्या आ जाएगा, माइनस साइन आ जाएगा। तो पॉजिटिव साइन लैगिंग के लिए है और लीडिंग के लिए क्या हो जाएगा, निगेटिव साइन हो जाएगा। तो ये फॉर्मूले बहुत ही अच्छे से ध्यान रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। सिलेंड्रिकल रोटर के जितने भी प्रॉब्लम होते हैं इसके बिहाफ पे हो जाएंगे। अब देखिए गाइस, आपको मैं एक चीज बताता हूँ कि ऑलरेडी मैंने क्वेश्चन में डिस्कशन में भी की ये चीज कि जब भी आपको ईपीएच और लोड एंगल दोनों निकालना हो तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला लगा सकते हैं, बट इसके लिए आपको कॉम्प्लेक्स कैलकुलेटर की जरूरत पड़ेगी। और अगर ये नहीं लगाना है तो ईपीएच इससे कैलकुलेट कर लीजिए और साथ में साई इक्वल टू इस वाले फॉर्मूले से लोड एंगल कैलकुलेट कर लेना। तो दोनों ही तरीके हैं आपके पास। ठीक है, चलिए अब मैं बताता हूं Armature Reaction के दोनों केसेस, मोटर और जनरेटर को कंबाइन करके एनालिसिस करवाता हूं।
सो चलिए गाइस, बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन करने वाला हूं मैं जनरेटर और मोटर दोनों में Armature Reaction का concept with power flow equations. Power flow equation के साथ में कैसे डिस्कस होता है सब बताता हूं। देखिए आपको मैं बताऊं कि एक्टिव पावर अगर मैं जनरेटर की बात करूं तो कितना होता है, EV upon XS sine delta. और अगर मैं मोटर की बात करूं, मोटर की बात करूं तो मोटर में भी जो एक्टिव पावर होगा वो सेम होगा, बट इसमें हम लोगों ने रेजिस्टेंस को नेग्लिजिबल माना है, ठीक है। रेजिस्टेंस को एक्टिव पावर में कोई भी डिफरेंस नहीं होगा। रिएक्टिव पावर में क्या डिफरेंस होगा? रिएक्टिव पावर में QG इक्वल टू डिफरेंस देखें तो यहां पर यह हो जाएगा V, V divided by XS E cos del minus V, ठीक है। और यहां पे अगर मैं मोटर का देखूं तो ये हो जाएगा V by XS, ठीक है, और ये हो जाएगा V minus E cos del, ये डिफरेंस हो जाएगा एक्टिव पावर और रिएक्टिव पावर के रिलेशन मैंने ये जनरेटर का है और ये मोटर का है, ठीक है, ध्यान रखिएगा। दोनों को मैं कंबाइंडली कंपेयर करवा रहा हूं, जनरेटर और ये है मोटर, मोटर, ठीक है। अब सबसे पहले मैं बात करूंगा ओवर एक्साइटेशन केस की। सबसे पहले किसकी बात करूंगा? जनरेटर में ओवर एक्साइटेशन की। Over, over excitation, over excitation का मतलब क्या है? ओवर एक्साइटेशन का मतलब है कि ई कॉस डेल क्या हो जाए, ग्रेटर हो जाए वी से, ई कॉस डेल ग्रेटर हो जाए वी से, ठीक है। तो इसका मतलब क्यू जी क्या हो जाएगा? क्यू जी हो जाएगा पॉजिटिव। पॉजिटिव का मतलब है कि ओवर एक्साइटेशन, तो जनरेटर ओवर एक्साइट कब होगा? ओवर एक्साइट का मतलब है कि वो रिएक्टिव पावर की सप्लाई देना, जब आपका जो पावर फैक्टर लगेगा वो लेगिंग टाइप का लगेगा, तभी उसे लेगिंग लोड को ही जरूरत पड़ेगी रिएक्टिव पावर की, तब जनरेटर ओवर एक्साइट होगा। तो हम ये बोल सकते हैं work at lagging power factor, lagging power factor. और साथ में ये जो पॉजिटिव है इसका मतलब ये समझते हैं कि ये supply, supply reactive power, supply reactive power. इतना समझ में आ गया। सेम सिमिलर केस अगर मैं ओवर एक्साइटेशन का इसमें देखूं, ओवर एक्साइटेशन का इसमें देखूं, ओवर एक्साइटेशन का, तो ओवर एक्साइटेशन का मतलब E cos del greater than V, तो इसका मतलब ये ज्यादा हो जाएगा, अल्टीमेटली क्यू एम कितना हो जाएगा? क्यू एम हो जाएगा निगेटिव, क्यू एम हो जाएगा निगेटिव। और निगेटिव का मतलब क्या है, यहां पे जो पावर फैक्टर होगा, यहां पे देखिएगा, it supply, it also supply, supply reactive power, supply reactive power. और उस टाइम पर over excited synchronous motor work as, work at leading power factor, leading power factor. अब दोनों में देखिएगा, दोनों ही ओवर एक्साइटेड, चाहे जनरेटर हो चाहे मोटर हो, दोनों के दोनों क्या सप्लाई करती है, रिएक्टिव पावर सप्लाई करती है। बहुत ज़्यादा डेप्थ में मैं चीज़ें नहीं समझाता था, मेरी लिमिटेशन है, क्योंकि यहाँ पर मैं रिवीजन सीरीज करवा रहा हूँ, इसलिए मैं हर एक एग्जाम्पल लेके नहीं बता सकता, बट फुल कोर्स में मैंने हर एक एग्जाम्पल लेके सारी चीज़ें क्लियर करी है, ठीक है। अब इन दोनों में जो Armature Reaction इफेक्ट होता है वो होगा डीमैग्नेटाइजेशन। Armature Reaction इफेक्ट क्या होगा? Demagnetisation, demagnetisation armature reaction effect.
तो आपको याद है जनरेटर में क्या रहा और मोटर में क्या रहा। बात करता हूं मैं नॉर्मल एक्साइटेशन की। नॉर्मल एक्साइटेशन की अगर मैं बात करूं, normal excitation, normal excitation, normal excitation का मतलब है कि E cos del equal to कितना हो जाए, वी हो जाए, ठीक है। और इसका मतलब क्या हो जाएगा, Q क्या हो जाएगा, Q G equal to zero. Q G का जीरो का मतलब क्या है, ये ना तो सप्लाई दे रही है, ना ही ड्रॉ कर रही है, ना ही एब्जॉर्ब कर रही है। Neither supply, neither supply nor, nor draw, ना ही ड्रॉ कर रही ना ही सप्लाई कर रही, तो ये work as a unity power factor, work as a unity power factor, unity power factor पे वर्क कर रही है। सिमिलरली, सिमिलरली इधर अगर नॉर्मल एक्साइटेशन होगा, नॉर्मल एक्साइटेशन, तो यहां पर भी क्या हो जाएगा, E cos del equal to V, तो यहां पर भी क्या हो जाएगा, क्यू एम जीरो हो जाएगा, क्यू एम जीरो हो जाएगा। Same, neither supply nor draw, और work as a unity power factor, work as a unity power factor, ठीक है, सेम हो जाएगा। ये मैं सेम लिख देता हूं यहां पे। चलिए, तो इस टाइम पे, इस टाइम पे जो Armature Reaction इफेक्ट होगा वो क्या हो जाएगा आपका, क्रॉस मैग्नेटाइजेशन, क्रॉस मैग्नेटाइजेशन, ठीक है। थर्ड देखते हैं अंडर एक्साइटेशन। अंडर एक्साइटेशन अब तो समझ गए होंगे अब क्या चल रहा है। अंडर एक्साइटेशन, अंडर एक्साइटेशन में, अंडर एक्साइटेशन में E cos del less than V, E cos del less than V, तो क्यू जी कितना हो जाएगा हमारा, क्यू जी हो जाएगा E cos del less than V, तो ये हो जाएगा निगेटिव, निगेटिव क्योंकि ये ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है। निगेटिव होने का मतलब है कि work as a leading power factor और it absorb, absorb Q, reactive power absorb करेगा। और अंडर एक्साइटेशन के टाइम पे, अंडर एक्साइटेशन के मोटर के टाइम पे, मोटर के टाइम पे similar condition E cos del, writing पे मत जाइएगा, ठीक है, बहुत ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे क्यू एम क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा, क्यू एम क्या हो जाएगा, पॉजिटिव, और यहाँ पे work as a lagging power factor, lagging power factor, और it, it also absorb Q, it also absorb Q, ठीक है। चलिए, तो मैंने आपको बताया था डीसी मशीन में क्या Armature Reaction को कंपनसेट करने के लिए बहुत सारे तरीके पड़े थे, बट क्या Synchronous Machine में Armature Reaction को मिनिमाइज या फिर एलिमिनेट करेंगे हम लोग? क्या Armature Reaction एडवांटेजियस या डिसएडवांटेजियस है, उस पॉइंट पे आपको बताता हूं मैं चीजें क्या है। हम कभी भी we never compensate armature reaction in in synchronous machine, we never compensate armature reaction in synchronous machine. क्यों, उसका रीजन बताता हूं। जब भी ओवर एक्साइटेशन होगी, चाहे जनरेटर हो चाहे मोटर हो, जनरेटर मोटर दोनों कॉम्बिनेशन को क्या मैं मशीन बोल सकता हूं?
तो over excited, over excited synchronous machine always supply reactive power, always supply reactive power. तो ओवर एक्साइट का मतलब होना, देखिए ओवर एक्साइट ये नॉर्मल है, नॉर्मल से ओवर एक्साइट होना, ओवर एक्साइटेशन होने का मतलब है कि more than actual, actual normal हमारा एक्चुअल था तो एक्चुअल से नॉर्मल से भी ज्यादा फ्लक्स लाइंस दे रही है, तो ये हमारे जनरेटर के लिए अच्छी बात नहीं है। उसी तरह जो आपकी Armature Reaction इफेक्ट होगा वो क्या रहेगा, डीमैग्नेटाइजेशन। इसका मतलब है कि नॉर्मल है, आपका जनरेटर या मोटर जो भी रहे, Synchronous Machine की बात कर रहा हूं मैं, वो ओवर एक्साइट होने लगे तब Armature Reaction इफेक्ट क्या है, डीमैग्नेटाइजेशन। मतलब डीमैग्नेटाइजेशन मतलब कि रिडक्शन इन फ्लक्स। तो ओवर एक्साइट का मतलब है कि increment of flux lines, demagnetization effect का मतलब है डिक्रीमेंट। तो अगर आपका जनरेटर इस लेवल पे ओवर एक्साइट हो रहा है तो Armature Reaction इफेक्ट उसको यहां लेके आ जाएगा वापस, मतलब आपका जो जनरेटर का वर्किंग है टुवर्ड्स नॉर्मल तरफ ले, लेके आ जाएगा। सिमिलरली अंडर एक्साइटेशन की तरफ देखें, अंडर एक्साइटेशन की तरफ देखें तो यहां Armature Reaction इफेक्ट क्या रहेगा, मैग्नेटाइजिंग नेचर। तो आपका जनरेटर या मोटर जो भी हो, Synchronous Machine दोनों की दोनों जब अंडर एक्साइटेशन पे तब एब्जॉर्ब रिएक्टिव पावर एब्जॉर्ब कर रहे हैं, ठीक है, तब आपका क्या हो गया है, under excitation, normal under excitation मतलब नीचे चले गया Synchronous Machine, और आपका नीचे जाना भी अच्छी बात नहीं है, तो आपका Armature Reaction इफेक्ट क्या है, मैग्नेटाइजेशन, मतलब कि रिडक्शन हो रहा है, अंडर एक्साइटेशन का मतलब है, बट Armature Reaction उसको काउंटर करके वापस नॉर्मल के आसपास लेके आ रहा है। इसका मतलब है कि आपकी Synchronous Machine की स्टेबिलिटी जब वो नॉर्मल एक्साइटेशन के आसपास रहेगी तो बेहतर रहेगी। तो जब भी नॉर्मल एक्साइटेशन से ओवर होने की कोशिश करेगा Synchronous Machine तो Armature Reaction उसको काउंटर बैलेंस करके नीचे लेके आ जाएगा, डीमैग्नेटाइजेशन इफेक्ट। जब भी आपकी Synchronous Machine अंडर एक्साइटेशन होने लगेगी, मतलब कि फ्लक्स लाइंस कम होने लगेगी, तो आपका Armature Reaction इफेक्ट क्या होगा, उसको मैग्नेटाइज कर देगा, वापस से इंक्रीज करके नॉर्मल के पास में लेके आ जाएगा। इसीलिए we never compensate armature reaction in Synchronous Machine, but DC machine में कंपनसेट करते हैं। समझ में आया फंडा? बहुत ही इंपॉर्टेंट था पूरा पूरा, इसलिए मोटर और जनरेटर दोनों को मैंने साथ में डिस्कस करवाया है कि अलग-अलग करने की जरूरत नहीं है आपको। अब समझ में आ गया होगा कि लेगिंग पावर फैक्टर पे क्या होगा, आपका सप्लाई होगा, क्यू पॉजिटिव, ओवर एक्साइटेशन, सारी चीजें मैंने यहाँ पे, तो एमएसक्यू टाइप के क्वेश्चंस में यहाँ से आपसे चीजें पूछी जा सकती है, इसीलिए मैंने यहाँ पे कवर करवा दिया। अब रही बात क्वेश्चंस की, तो मैं क्वेश्चंस में बता देता हूँ कि आपको करना क्या है। आ, इनके क्वेश्चन डिस्कशन में अगर देखें तो आपको तकरीबन तकरीबन इसमें ज़्यादा क्वेश्चन डिस्कशन की जरूरत नहीं है। एक आध लेक्चर इसके बाद अगर इनके बीच में एक आध क्वेश्चन, एक, एक आध लेक्चर होगा जिसमें मैंने क्वेश्चन डिस्कशन कराया होगा, वो भी फेजर के ऊपर या इंड्यूस ईएमएफ के ऊपर।
बाकी क्वेश्चन डिस्कशन मैंने कंबाइंडली जब सारे वोल्टेज रेगुलेशन का भी कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद तब करवाए हैं, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग वोल्टेज रेगुलेशन के साथ, ठीक है। तो अभी अल्टरनेटर चल रहा है, 25 लेक्चर तक पहुंचे हैं अभी हम लोग, और इसके आगे की कहानी हम लोग वोल्टेज रेगुलेशन और जितने भी हमने टेस्ट करें उसका समरी देखेंगे हम लोग, ठीक है। और उसके बाद आगे टॉर्क नहीं, पावर रिलेशंस और इन सब के ऊपर बात करेंगे।